वरिष्ठ अधिवक्ता अश्विनी उपाध्याय का कहना है कि सुनी सुन्नी वक्फ बोर्ड के वकील राजीव धवन ने अशोभनीय हरकत की है। इस मसले पर उन्होंने कोर्ट की अवमानना की है। बार काउंसिल को इस मामले में संज्ञान लेना चाहिए।
AYODHIYA मसले पर सुनवाई के दौरान SUPREME COURT में आज अप्रत्याशित घटना देखने को मिली। राजीव धवन जो सुन्नी वक्फ बोर्ड के वकील है, उन्होंने विकास सिंह जो हिंदू महासभा के वकील, उनके हाथ से छीन के नक्शा फाड़ दिया। अश्विनी जी, आप खुद मौजूद थे वहाँ पे, क्या हुआ?
देखिए, SUPREME COURT में जब कोई भी पेपर दिया जाता है जजेस की, तो उसकी एक कॉपी, जो एक एक कॉपी जितने भी आपकी पार्टियां होती हैं सबको दिया जाता है। राजीव धवन पिछले तीन दिन से ये लगातार टोका टोकी कर रहे थे, लेकिन आज तो एक्सट्रीम हो गया कि जैसे ही विकास सिंह जी वो RAMJANAMBHOOMI का जो नक्शा है उसको कोर्ट को देने के बाद उनको भी दिया, और वो पिन पॉइंट कर रहे थे कि ये सीता रसोई है, ये सीता कूप है, ये राम चबूतरा है और ये जन्मभूमि है। वो इंडिकेट कर रहे थे डायरेक्शन के हिसाब से बता रहे थे। इतने में पता नहीं उनको क्या गुस्सा हुआ, बोले मैं इसको नहीं मानता हूँ, नहीं मानता हूँ, नहीं मानता हूँ, शोर करने लग गए। उसके बाद फिर उठे और उस, उसको उन्होंने चार पांच टुकड़े कर दिए। मुझे लगता है SUPREME COURT के इतिहास में आज तक तो कभी ऐसा नहीं हुआ जो आज उन्होंने हरकत किया है। बार काउंसिल को इसका नोटिस लेना चाहिए और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करना चाहिए, नहीं तो क्या होगा, ये बड़ा एक प्रेसिडेंट बन जाएगा। अगर SUPREME COURT में होना शुरू हो जाएगा तो हाई कोर्ट और नीचे तहसील में तो पता नहीं क्या क्या होगा फिर तो।
लेकिन उनकी दलील थी कि नई बात रखी गई कोर्ट के सामने।
नहीं नहीं, कोई नई बात नहीं थी, वो नक्शा पुराना था, वकील नए थे, वो नक्श, नक्शा तो पुराना था, नक्शा उसी को निश्चित रूप से जब भी कोई नया वकील आएगा अपनी बहस करने नई पार्टी का, तो अपने तो अलग तरीके से उसको एक्सप्लेन करेगा। विकास सिंह जी बहस कर रहे थे हिंदू महासभा की तरफ से, बाकी लोग उसी नक्शे को यूज कर रहे थे, वो भी नक्शे को यूज कर रहे थे, वो उसको अपना अलग तरीके से समझा रहे थे, नक्शा कोई नया नहीं था।
सर, ये भी माना जाए कि उनका जो हथकंडा आज का था वो, वो मामले को किस तरह डाइल्यूट करने का था।
वो तीन दिन से ही काम कर रहे हैं लगातार। जब पहले तो कोर्ट के ऊपर एक दिन आरोप लगा दिया कि आप हमसे ज़्यादा सवाल पूछते हो, आप हिंदू पक्ष से सवाल नहीं पूछते हो, ऐसा भी बीच में उन्होंने बोल दिया था। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो चूंकि जवाब नहीं दे पा रहे हैं कोर्ट का, जो कोर्ट उनसे इंक्वायरी कर रही है, उसी की फ्रस्ट्रेशन आज उनकी बाहर आ गई।
Thank you sir. ये थे अश्विनी उपाध्याय जो SUPREME COURT के वकील है, जो आज राजीव धवन के जो उन्होंने नक्शा फाड़ा हिंदू महासभा के वकील के हाथ से, उसमें वो मौजूद थे। निश्चित रूप से ही उन्होंने कहा है कि ये बहुत अशोभनीय कार्रवाई है और बार काउंसिल को इस पर ध्यान देना चाहिए। अमित के साथ Kamlesh Singh, R nine TV, Delhi.